हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ जन्माष्टमी स्पेशल बहुत ज़्यादा टेस्टी सिर्फ दो चीज़ों के लड्डू। फ्रेंड्स, आज मैंने व्रत वाले sabudana ke laddu बनाए हैं जो बनाना बहुत ही आसान है। आप देख सकते हैं, देखने में ऐसा लग रहा है कि ये बूंदी के लड्डू हैं, बट ये बूंदी के नहीं है, ये sabudana ke laddu हैं। तो आप इसको कभी भी व्रत में बना के खा सकते हैं, जैसे कि जन्माष्टमी आ रही है या आपका कभी कोई भी व्रत हो तब आप इन लड्डुओं को बना सकते हैं। तो चलिए लड्डुओं को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं एक कप साबूदाने। देखिए, मैं आपको बता देती हूँ कि आपको किस तरह के साबूदाने यहाँ पर यूज करने हैं। तो जो सबसे छोटे वाले साबूदाने आते हैं ना, इनको ही हमें इसमें यूज करना है। यानी कि जो खिचड़ी वाले साबूदाने होते हैं, इससे जो मीडियम साइज के से थोड़े से बड़े, वो वाले नहीं लेने हैं। हमें सिर्फ ये छोटे वाले साबूदाने का ही इसमें यूज करना है। इनको हम नायलॉन साबूदाना भी बोलते हैं। ये आपको किसी भी स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हमें इनको भिगोना है। तो देखिए, मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने इन साबूदानों को दो से तीन घंटे के लिए इस तरह से पानी में भिगो दिया है। और आप देख सकते हैं जो साबूदाने हैं साइज में दोगुने हो चुके हैं और काफ़ी अच्छे से थोड़े से फूल गए हैं और हल्के हल्के से इस तरह से सॉफ्ट भी हो गए हैं। ये देखिए, काफ़ी अच्छे से इस तरह से जब हम मैश कर रहे हैं तो मैश हो रहे हैं। ये एक कप ही साबूदाने हैं, बट आपको लग रहे हों कि ज़्यादा हैं, बट ये फूल के इस तरह से हो गए हैं। अब हमें क्या करना है, इनका जो पानी है उनको हमें स्ट्रेन करना है। तो हम लेंगे इस तरह का एक स्ट्रेनर, उसमें हम सारे पानी को अच्छे से ड्रेन कर लेते हैं। तो सारे साबूदाने को हम इस छलनी में डाल देंगे। तो ये देखिए, इस तरह सारे साबूदानों को मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इसी तरह से इनको छोड़ देते हैं पाँच मिनट के लिए, जब तक हम चलते हैं गैस की तरफ। तो उसके लिए हम रखेंगे गैस ऑन करके कढ़ाई, पैन कुछ भी ले सकते हैं। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच घी। इसमें बहुत ज़्यादा घी का यूज नहीं करना है, सिर्फ एक ही चम्मच घी का हम इसमें यूज करेंगे। घी हल्के से गर्म हो चुका है, ये देखिए। तो अब हमने जो साबूदानों को लिया है वो डाल देंगे इसमें। फ्रेंड, बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, कोई भी झटपट से बना लेगा। और बनाने में ना इनको सिर्फ दस से पंद्रह मिनट का ही टाइम लगता है, बहुत ही झटपट से लड्डू बन जाते हैं। तो अच्छे से हम सारे साबूदाने को पहले हम घी में मिक्स करेंगे और घी में मिक्स करने के बाद इसको हम इसी तरह से पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए। इस तरह से हम इसलिए इसलिए पका रहे हैं क्योंकि जैसे जैसे हम इनको पकाते जाएंगे ये अच्छे से सॉफ्ट होते जाएंगे और एक अच्छी सी इसमें एक बाइंडिंग जैसी आती जाएगी। तो इसी तरह से हमें इनको चलाते हुए पका पकाना है। इनको चलाना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए, इस तरह से मैं इस, मुझे इसको पकाते हुए टोटल तीन से चार मिनट हो चुके हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये काफ़ी बाइंडिंग जैसे हो गए हैं। यानी कि जो साबूदाना है ना, जैसे वो पकता है थोड़ा सा आपस में चिपकने जैसा लगता है, यानी कि बाइंड जैसा होने लगता है। इसीलिए हमारे जो लड्डू हैं काफ़ी आसानी से बन जाते हैं। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह का हमको इसको पकाना है। आपको गिरने से ही पता चल रहा होगा कि किस तरह का हमें इनको रखना है, जिससे कि आपको आइडिया लग जाएगा।
तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो जितना मैंने sabudana लिया है उतना ही हम इसमें डालेंगे चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग यहाँ पर कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं, बट इतनी चीनी इसमें आराम से डल जाती है। अब हम चीनी को भी इसमें अच्छे से मिक्स करते जाएंगे इसी तरह से। तो जैसे जैसे हम चीनी को इसमें मिक्स करेंगे आप देखेंगे कि जो चीनी है अच्छे से पानी छोड़ देगी और इसका जो बैटर है अभी आपको पतला जैसा दिखना लगेगा। तो जो sabudana है ना, इस तरह से इसमें काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाते हैं। ये देखिए, इस तरह से हम इसको हमें लगातार चलाते रहना है क्योंकि जो साबूदाने हैं थोड़े से चिपकते हैं, तो इसको चलाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखिए, इस तरह से इसको चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि चीनी अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। आप देख सकते हैं किस तरह से चीनी से पानी छोड़ दिया है और ये काफ़ी पतला जैसा भी हो गया है। तो इसी तरह से हमें इसको लगातार चलाते हुए पकाना है जब तक ये पूरी तरह से थिक ना हो जाए, यानी कि एकदम डो की तरह ना बनने लगे, क्योंकि हमें इसके लड्डू बनाने हैं तो बिल्कुल लड्डुओं के जैसा बाइंड होने लगेगा, बिल्कुल उसी तरह का हमें इसको पकाना है। ये देखिए, जैसे जैसे मैं इसको पकाती जा रही हूँ आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा सा ये थिक होता जा रहा है। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो इस तरह से भी इसको रख सकते हैं वाइट कलर में ही, बट मैं इसको कलरफुल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिए थे पंद्रह से बीस केसर के धागे, जिनको मैंने दूध में इस तरह से गर्म दूध में भिगो दिया था। गर्म पानी या दूध कुछ भी ले सकते हैं, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। अगर आपको कलरफुल बनाना है तो डाल दीजिए। अगर आप व्रत में फूड कलर का यूज करते हैं, यानी कि फूड कलर खाते हैं, तो आप फूड कलर का यूज भी कर सकते हैं। या आप इसमें जो रूअफ़ज़ा होता है ना, अगर आपको रेड कलर का बनाना है तो जो रूअफ़ज़ा होता है वो भी आप डाल सकते हैं। कुछ भी आप डाल दीजिए इसमें। ये देखिए, अच्छे से हमें इसको मिक्स करते रहना है। ये देखिए, सारे साबूदाने को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। जैसे जैसे हम इसको इसमें मिक्स करते जाएंगे अच्छे से कलर होता जाएगा। तो मैंने यहाँ पर ले लिए हैं खरबूजे के बीज, इनको हम मगज के बीज भी बोलते हैं, ये डाल देंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपके पास हैं तो डाल दीजिए। इनसे ना देखने में लुक बहुत अच्छा आता है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं ये। आप इनकी जगह इसमें काजू डाल सकते हैं, बादाम, पिस्ता कुछ भी डाल सकते हैं अपने टेस्टी अकॉर्डिंग। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो और जो आपके पास अवेलेबल है वही आप इसमें डाल सकते हैं। तो देखिए, सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर आपको इसमें इलायची का फ्लेवर पसंद है तो इलायची का फ्लेवर भी डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ पर केसर का यूज किया है इसलिए इसमें केसर का अच्छा सा टेस्ट आ रहा है, इसलिए मैं यहाँ पर इलायची का यूज नहीं कर रही हूँ। ये देखिए, जैसे जैसे हम इसको मिक्स करते जा रहे हैं आप देख सकते हैं ये अच्छे से थोड़ा सा और सॉफ्ट जैसा हो गया है, यानी कि जो sabudana है अच्छे से पक चुका है इसमें और ये काफ़ी अच्छे से थिक भी होता जा रहा है। तो इसी तरह से हमें इसको लगातार चलाते हुए पकाते रहना है और जो चाशनी है वो भी काफ़ी अच्छे से sabudana में एकदम अच्छे से एब्जॉर्ब हो गई है, यानी कि एकदम रसीला रसीला सा हो चुका है sabudana, काफ़ी अच्छे से फूल गया है और कलर भी काफ़ी अच्छे से साबूदाने में एब्जॉर्ब हो चुका है। जैसे जैसे हम इसको इस तरह से चलाते हुए पकाते जाएंगे अच्छे से हम इसको एकदम बढ़िया से ये कलरफुल एकदम सॉफ्ट जैसा होता जाएगा। ये देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये काफ़ी अच्छे से थिक जैसा होता जा रहा है और कढ़ाई भी छोड़ने लगा है। ये देखिए, बिल्कुल पूरी तरह से एकदम कढ़ाई छोड़ने लगा है। हमें इसको एक मिनट के लिए और पकाना है बस। देखिए, अब ये लड्डू अब बनने की स्टेज में आ चुका है, क्योंकि जब ये ठंडा होता है तो ये और भी ज़्यादा अच्छे से थिक हो जाता है। तो एकदम कड़क लड्डू ना बने तो आपको इसी स्टेज तक इसको पका देना है। ये देखिए मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ पास से, जिसको आपको आइडिया लग जाएगा कि इस तरह से जब हम इसको कर रहे हैं तो इसमें चाशनी बिल्कुल भी नहीं दिख रही है, और इस तरह से जब हम इसको गिरा रहे हैं तो आपको पता है कि एकदम बढ़िया से थिक जैसा गिर रहा है, यानी कि यही इसका इंडिकेशन है कि ये हमारा अच्छे से लड्डुओं के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। तो आप चाहें तो इस तरह से भी इसको रख सकते हैं, तब भी लड्डू टेस्टी बनते हैं। बट हम इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा अच्छा करने के लिए, एकदम बढ़िया से साइन लाने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच घी। मैंने इसमें टोटल सिर्फ दो चम्मच घी का यूज किया है। घी पूरी तरह से इस टाइम पर ऑप्शनल है, अगर आपको घी पसंद नहीं हो तो आप यहाँ पर घी ना डालें, बस बट इससे लड्डुओं में एकदम साइन आ जाती है, टेस्ट भी बढ़ जाता है। ये देखिए घी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं और ये बढ़िया सा बिल्कुल मिक्स जो है हमारा बन के तैयार हो गया है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा मिक्स बन गया है लड्डुओं के लिए। अब हम इससे ज़्यादा इसको नहीं पकाएंगे, नहीं तो ये ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, अच्छे से लड्डू नहीं बन पाएंगे। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं। तो सारे मिक्स को हम निकाल देंगे एक इस तरह की प्लेट पे। तो सारे मिक्सर को हम इसमें डाल देते हैं। ये देखिए अभी जो मिक्स है काफ़ी गर्म है, तो हमें इसको ठंडा करना है। तो इसी तरह से हम इसको छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा हिलाते रहेंगे जिससे कि जल्दी से ठंडा हो जाएगा। फ्रेंड्स मैं आपको एक बात और बता देती हूँ कि मैं यहाँ पर बना रही हूँ लड्डू। अगर आपको लड्डू नहीं बनाने हैं, अगर आपको इसकी बर्फ़ी बनानी है तो आप इस तरह से कोई भी प्लेट ले लीजिए, थाली वगैरह, उसमें आप इस तरह से इसको फैला दीजिए। मैं यहाँ पर लड्डू बना रही हूँ, बट मैं आपको एक आइडिया बता देती हूँ कि अगर आप बर्फ़ी बनाना चाहते हैं तो इस तरह से आप इसको फैला दीजिए। उसके बाद जैसे ठंडी हो जाएगी, सेट हो जाएगी, उसके बाद इसके पीस कट कर दीजिए। बट मैं इसके लड्डू बना रही हूँ, मैं यहाँ पर बर्फ़ी नहीं बना रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर इसको नहीं फैला रही हूँ, नहीं तो ये जमने लगेगा। तो इस तरह से मैं इसको इकट्ठा ही कर रही हूँ और इसको अच्छे से ठंडा कर रही हूँ। थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से मिक्स करते हुए जल्दी से इसको ठंडा कर लूँगी। ये देखिए जो मिक्स है काफ़ी अच्छे से ठंडा जैसा हो गया है, बस हल्का सा गुनगुना है, पूरी तरह से एकदम ठंडा नहीं करना है, हल्का सा हम इसको गुनगुना ही रखेंगे। अब हम लेंगे हाथों पर थोड़ा सा घी, चम्मच से हम इसमें से थोड़ा थोड़ा सा मिक्स लेते जाएंगे। हम चम्मच की हेल्प से ले रहे हैं जिससे कि लड्डुआँ जो है हमारे एक जैसे बनेंगे, छोटे बड़े नहीं होंगे। इस तरह से देखिए अच्छे से इनको हाथों की हेल्प से एकदम गोल गोल घुमाते हुए बना लेंगे। देखिए देखने से आपको पता चल रहा होगा, वाह बहुत ही बढ़िया लड्डू बन रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए कितनी अच्छे से साइन आ रही है घी की वजह से। देखिए एकदम लड्डू एकदम सॉफ्ट बना है, जो एकदम साबूदाना है ना, एकदम रसीला जैसा साबूदाना हो गया है। काफ़ी अच्छे से चाशनी उसमें एब्जॉर्ब हो चुकी है। ये देखिए देखने से ही आपको पता चल रहा है कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारे लड्डू बने हैं। फ्रेंड्स आप एक बार लड्डू को ज़रूर ट्राई करके देखना है जन्माष्टमी पे, आपको मज़ा आ जाएगा खा के। और आपको पता ही होगा कि साबूदाना हमारी हेल्थ के लिए कितना अच्छा होता है, इसमें बहुत ही ज़्यादा हमें शरीर में ताकत मिलती है, इससे हमारे शरीर में खून भी बढ़ता है। इसलिए हमें साबूदाने को व्रत में खाते हैं जिससे कि हमें कोई भी वीकनेस वगैरह ना हो।
तो इस तरह से आप जन्माष्टमी में किसी भी व्रत में इनको बना सकते हैं। तो इसी तरह से हम सारे लड्डुओं को बना के तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, मैंने यहाँ पर सारे लड्डुओं को बना के कर लिया है तैयार। कोई बता सकता है कि ये लड्डू आपने साबूदाने से बनाए हैं? ऐसा लग रहा है कि ये हमने बेसन के लड्डू बनाए हैं, कि जो बेसन की बूंदी वाले लड्डू होते हैं ना, जो मार्केट में हम जाके खाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही टेक्सचर लुकिंग देखिए, बिल्कुल वैसी लग रही है। देखिए खाने में इतना टेस्ट इनका लाजवाब है कि आप एक बार खा लेंगे ना तो बार बार यही लड्डू बना के खाएंगे। देखिए तोड़ के भी आपको दिखा देती हूँ, एकदम सॉफ्ट बने हैं, एकदम मक्खन की तरह सॉफ्ट हैं, जैसे कि मुँह में जाते ही खुल जाएंगे। आपको पता है कि साबूदाना थोड़ा चिपचिपा होता है, बट लड्डू बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं बने हैं फ्रेंड्स, एकदम सॉफ्ट बने हैं। आपको तोड़ने से पता चल रहा होगा। तो आप एक बार इस व्रत में लड्डुओं को जरूर ट्राई करके देखना फ्रेंड्स, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।